Hello and welcome to Mint Talk India. हम पढ़ रहे थे आपके NCERT class fifth English का unit number nine lesson around the world in 80 days, और हम ये देख रहे थे कि मिस्टर फिलिस फॉग क्या 80 डेज में पूरी दुनिया घूम के कंप्लीट करके अपनी जर्नी वापस आ पाई थी। तो हमने अपना पार्ट वन वीडियो स्टॉप किया था इस पेज पे, जहां पे हमने ये पढ़ा था कि मिस्टर फिलिस फॉग की जो ट्रेन थी वो आगे नहीं जा पा रही थी क्योंकि सिग्नल मैन ने कहा था ट्रेन नहीं जा सकती आगे क्योंकि मेडिसिन बो के ऊपर जो ब्रिज था ना, क्योंकि वो सस्पेंशन ब्रिज है, ऐसा झूलता हुआ ब्रिज है, उसके केबल्स जो हैं वो टूटे हुए हैं और ट्रेन आगे बढ़ेगी तो ब्रिज टूट जाएगा, ट्रेन नीचे गिर जाएगी और पैसेंजर्स मर जाएंगे। लेकिन ड्राइवर ने बोला कि अगर हम ट्रेन को एक मैक्सिमम स्पीड के साथ दौड़ाकर एक सेकंड में एक कोने से दूसरे कोने चले जाएं तो शायद perhaps there is a chance of getting across the bridge. तो चलिए आगे पढ़ते हैं और जानते हैं क्या ट्रेन सच्ची में ब्रिज को क्रॉस कर पाई थी। All aboard said the conductor. All aboard मतलब क्या सब ट्रेन में चढ़ चुके हैं? Said the conductor. Conductor ने कहा, who is a conductor? Conductor is a person who is in charge of a bus or a train. जैसे बस में भी जब हम चढ़ते हैं तो बस में एक तो ड्राइवर होते हैं जो बस को चलाते हैं, दूसरे है कंडक्टर जो पैसेंजर से पैसे लेते हैं, उन्हें टिकट देते हैं। तो वैसे ट्रेन में भी कंडक्टर था। The passengers got on the train, सारे पैसेंजर्स ट्रेन के अंदर चले गए। And the driver reversed the train. Reverse करने का मतलब ट्रेन को उन्होंने थोड़ा पीछे ले लिया क्योंकि ट्रेन को मैक्सिमम स्पीड में जो भगाना था। फिर क्या हुआ? The driver reverse the train for nearly a mile. एक मील दूर तक, मतलब 1.6 किलोमीटर्स की दूरी तक उन्होंने ट्रेन को पीछे ले लिया। और फिर then he gave another whistle. एक और बार उन्होंने ट्रेन की सीटी बजाई जिससे कि सब लोग एकदम अलर्ट हो जाए कि देखो अब हम एकदम मैक्सिमम स्पीड में जोर से ट्रेन को मैं भगाने वाला हूं, सब लोग अपनी कुर्सियों को टाइट से पकड़ लो। The train began to move forward so fast that it was frightening. Train इतने जोर से आगे निकलने लगी कि वो बहुत ही डरावना लगने लगा। The passengers had the feeling that the train was not resting on the tracks. Passengers को ऐसा फील हो रहा था कि जैसे ट्रेन जो है वो ट्रैक्स के ऊपर नहीं चल रही है, but was floating through the air, लेकिन हवा में उड़ उड़ के जा रही है। क्या आपने कभी रोलर कोस्टर का राइड किया है? रोलर कोस्टर में जब हम बैठते हैं वो भी किसी ट्रेन ट्रैक्स की तरह ही हमारा राइड चलता है। तो हमें जब बहुत ज़ोर से स्पीड में ऊपर से नीचे आता है रोलर कोस्टर, तो हमारा चेहरे का एक्सप्रेशन कैसा होता है? बहुत ही डरावना, जैसे अरे अरे बहुत ही डर लग रहा है, फ्राइटनिंग होता है। और ट्रेन कैसे लग रहा था उनको फील होने में, that the train was not resting on the track, tracks पे तो चल ही नहीं रही है, हवा में उड़ रही है ट्रेन, ऐसा फील हो रहा था। As the engine shrieked and the train shuddered. अब यहाँ पे दो दो new words. As the engine shrieked, S H R I E K E D, shrieked मतलब अ हाई पिच्ड साउंड, बहुत जोर का साउंड करके जब ट्रेन के व्हील्स ब्रिज में घिस रहे थे तो उस टकराने की वजह से जो साउंड प्रोड्यूस हो रहा था, बहुत जोर का साउंड प्रोड्यूस हो रहा था। As the engine shrieked and the train shuddered, S H U D D E R E D, shuddered. As the train shuddered, shuddered means to tremble or shake violently. बहुत जोर जोर से हिलता हुआ ट्रेन हाई स्पीड पकड़ के मूव कर रहा था। They were over the bridge in a flash. ये ट्रेन पैसेंजर्स को लेके एक सेकेंड के अंदर, एक मोमेंट के अंदर पहुंच गया था ब्रिज के दूसरी तरफ। फ्लैश क्या होता है? फ्लैश एक लाइटनिंग की तरह होता है। जैसे आपने बिजली के कड़कने को देखी है, आसमान में जब बिजली कड़कती है तो धड़म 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 एक बड़ी सी लाइट हमें दिखाई देती है और फिर वो लाइट गायब हो जाती है। सिर्फ एक सेकंड के अंदर ही हमें इतनी जोर की आवाज और ये कड़कती हुई बिजली दिखाई देती है। तो वैसे ही ट्रेन भी एक सेकंड के अंदर in a flash it was over the bridge and it went to the other side of the bridge. Train सभी पैसेंजर्स को लेके सही सलामत ब्रिज के दूसरी तरफ पहुंच चुका था। As soon as they passed over the Medicine River, the bridge crashed down. और जैसे ही ट्रेन जो है वो ब्रिज के एक तरफ से स्पीड में दूसरी तरफ पहुंच गया, ट्रेन निकल गया, उसके बाद ये ब्रिज क्रैश होके नीचे गिर गया, क्योंकि वैसे ही ब्रिज थोड़ा सा टूटा फूटा था। ट्रेन के भार गुजरने के बाद ये ब्रिज और भी पूरी तरीके से क्रैश हो गया। क्रैश होने का मतलब टूट के गिर जाना, बिखर जाना। और ये ब्रिज कहाँ क्रैश हुआ था? It crashed down into The raging water below. नीचे जो मेडिसिन रिवर बह रही थी, मेडिसिन रिवर का जो पानी था, इस नदी का पानी, ये बहुत ही स्पीड में बह रही थी। So we call it as raging water. Raging means showing anger. ये पानी इतना फोर्स के साथ बह रही थी, ऐसा लग रहा था जैसे पानी अपना गुस्सा दिखा रही है। रेजिंग मीन्स, अच्छा रेजिंग के ऊपर आपने एक और वर्ड सुना होगा, रेजिंग बुल। जो बुल होते हैं जब ये लाल रंग का कपड़ा देखते हैं तो गुस्से में अटैक करने आते हैं, ऐसा लगता है ना। तो that is why we also called it as raging bull. So similarly the bridge crashed down into the raging water below. Below मतलब नीचे। The train continued its course. Train अपना जो जर्नी था वो उसने कंटिन्यू किया, यानी कि वो चलता रहा, उसने अपनी जर्नी पूरी की। दैट इवनिंग, उस शाम को, विदाउट इंटरप्शन, बिना किसी रुकावट के। Interruption means breaking of a continuity. जब कोई चीज चल रही चल रही होती है चल रही होती है, अचानक से अगर वो ब्रेक हो जाए तो उस चीज को हम इंटरप्शन बोलते हैं। ट्रेन का जो जर्नी था वो विदाउट इंटरप्शन पूरा हुआ, मतलब कि वो बिना किसी रुकावट के ट्रेन ने अपनी जर्नी पूरी की। As the train moved forward the next day, अगले दिन जैसे ही ट्रेन आगे बढ़ रही थी, इट वॉज सडनली अटैक्ड, अचानक से ट्रेन पे हमला कर दिया बाय हंड्रेड्स ऑफ सियोक्स इंडियंस। कई हंड्रेड सियोक्स इंडियंस ने, जो एक तरीके के डाकू होते हैं, उन्होंने ट्रेन पे हमला कर दिया। It is a kind of tribe of native red Indians. एक ट्राइब ट्रेन्स पे अटैक करके वहां के पैसेंजरों का सारा पैसा और सामान लूट लेते थे। ऐसे ही हंड्रेड्स ऑफ सियोक्स इंडियंस ने उस ट्रेन पे हमला कर दिया। Many of them appeared from all sides. बहुत सारे डाकू हर तरफ से ट्रेन पे हमला करने लगे, क्योंकि ये सभी लोग झुंड बना के रहते हैं और किसी ट्रेन पे जब वो हमला करते हैं चारों तरफ से सभी बोगियों पे हमला करते हैं। Many of them appeared from all the sides, jumped on to the moving train. चलती हुई ट्रेन पे जंप करके ये लोग अंदर घुसने लगे। And pulled themselves up the steps, और अपने आप को जैसे भी हो सके ट्रेन की रॉड्स को पकड़ के अपने आप को खींच खींच के, they pulled themselves and they got up the steps. Train के सीढ़ियों को चढ़ चढ़ के ट्रेन के अंदर घुस गए।
They were armed with rifles. Armed का क्या मतलब है? ए आर एम, एक आर्म का मतलब तो होता है हाथ, बाहें, और दूसरे आर्म का मतलब होता है वेपन, यानी कि लड़ाई करने का सामान। इन सभी सियोक्स इंडियंस के पास बड़ी बड़ी बंदूकें थी। राइफल का मतलब बड़े साइज की बंदूक, और इनको देख के सभी पैसेंजर्स डर गए थे। But some of the travellers, कुछ कुछ पैसेंजर्स जो ट्रेन के अंदर बैठे हुए थे उनके पास रिवॉल्वर्स भी थे। रिवॉल्वर्स का मतलब छोटे साइज की बंदूक। तो इन दोनों में डिफरेंस तो आपको फोटो देख के ही पता चल रहा है। जो सियोक्स इंडियंस के पास था वो बिग साइज का राइफल था, और जो ट्रैवलर्स के पास था वो इस साइज का रिवॉल्वर था। लेकिन बंदूक तो बंदूक ही होता है। तो पैसेंजर्स भी अपना बचाव करने की कोशिश करते, अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे थे। ये सभी डाकू उन पे गोलियां चला रहे थे, तो जिनके पास रिवॉल्वर्स था वो भी वापस गोली चला के अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे थे। दे डिफेंडेड, डिफेंड करना यानी कि प्रोटेक्ट करना, to protect oneself from an attack. तो मान लीजिए ये सियोक्स इंडियन है, ये हमला कर रहे हैं, अटैक कर रहे हैं, तो ट्रैवलर्स अपने रिवॉल्वर से अपने आप को डिफेंड कर रहे हैं। डिफेंड कर रहे हैं मतलब अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे हैं डाकुओं के अटैक से। The travellers defended themselves bravely, बहुत ही बहादुरी के साथ, ब्रेवली मतलब बहादुरी के साथ ट्रैवलर्स अपना बचाव कर रहे थे। By answering with pistol shots. कैसे बचाव कर रहे थे? उनके पास जो रिवॉल्वर था उनमें गोलियां चला के वो आंसर कर रहे थे। अब आंसर करने का ये आंसर नहीं कि आपको एग्जाम में क्वेश्चन दे दिया, आपने उसका आंसर लिख लिया। आंसर लिखने का मतलब उत्तर तो होता ही है, दूसरा ये कि जो अटैकर्स बंदूक की गोली से गोली चला रहे थे तो वापस जो पैसेंजर्स थे वो अपने बंदूक में से गोली चलाकर, दोबारा गोली चलाकर उन डाकुओं की गोलियों का आंसर दे रहे थे। They defended themselves bravely by answering with pistol shots. The conductor cried out, तभी अचानक से कंडक्टर अंकल चिल्ला के बोले, क्राइड आउट मीन्स चिल्ला के बोले, the train must be stopped और वी आर लॉस्ट. जल्दी से इस ट्रेन को जैसे भी करके हमें रोकना पड़ेगा, नहीं तो हम सब मारे जाएंगे। वी ऑल आर लॉस्ट मतलब कि हम सब मारे जाएंगे। I will go said Passepartout. He opened a door and unseen by the Red Indians He slipped under the racing train. तो पासपटू ने क्या किया, उसने ट्रेन का दरवाजा खोला। And unseen by the Red Indians, unseen मतलब बिना दिखाई दिए कि कोई भी रेड इंडियन उसे देख ना ले, चुपचाप चुपके चुपके he slipped under the racing train, train के नीचे वो चुपचाप स्लिप होके चला गया, धीरे धीरे करके चलती हुई ट्रेन के नीचे चला गया। And holding on to the chains he slowly reached the engine. और ट्रेन के नीचे जो चेन्स मौजूद होती है उन्हें पकड़ पकड़ के धीरे धीरे पकड़ पकड़ के चलता चलता वो ट्रेन के इंजन तक पहुंच गया। अब इंजन एक ऐसी जगह होती है जहां से ट्रेन का पूरा कंट्रोल होता है, यहीं से ट्रेन स्पीड में जाती है, ट्रेन स्लो होती है, ट्रेन रुकती है, चलना स्टार्ट करती है। तो फिर पासपटू जब ट्रेन के इंजन तक पहुंच गया तो उसने क्या किया, then he separated the engine from the coaches. Train का इंजन उसके कोच के साथ जिससे कनेक्टेड हुआ रहता है, पासपटू ने जाके उस इंजन को ट्रेन के बाकी कंपार्टमेंट से अलग कर दिया, सेपरेटेड, सेपरेटेड मतलब अलग कर दिया। और फिर they started to slow down. और जब इंजन कोचेस से अलग हो गया, सेपरेट हो गया, तो इंजन तो रुक ही गया। धीरे धीरे करके कोच स्लो डाउन होने लगे। They had neared a station, और वो जहाँ पे ये काम चल रहा था उसके आसपास ही एक स्टेशन था, वो ट्रेन एक स्टेशन के पास पहुंच चुकी थी। They had neared a station मतलब एक स्टेशन के पास में वो ट्रेन पहुंच चुकी थी। Where soldiers attracted by the sound of shots hurried towards the train. Where मतलब जहां पे सोल्जर्स कुछ बैठे हुए थे जो देश की रक्षा करते हैं, देश की रक्षा करने वाले मिलिट्री के जवान, ये सोल्जर्स जब इन्होंने गन शॉट्स की आवाजें सुनी, क्योंकि ये डाकू भी गोली चला रहे थे, पैसेंजर्स भी उनका जवाब देने के लिए उन पे वापस गोली चला रहे थे, इतनी गोलियां चल रही थी, बहुत जोर जोर की आवाजें आ रही थी। The soldiers attracted by the sound of shots, attracted मतलब गोलियां चलाने की आवाज को सुन के वो अलर्ट हो गए थे कि अरे ये आवाज कहां से आ रही है, देखो देखो देखो। They hurried towards the train, hurried मतलब दौड़ के वो ट्रेन के और नजदीक पहुंच गए। The Red Indians on board saw them. Train के अंदर, ऑन बोर्ड मतलब ट्रेन के अंदर जो रेड इंडियंस डाकू लोग थे, उन्होंने आते हुए सोल्जर्स को देख लिया एंड क्विकली जंप्ड ऑफ, और जल्दी से ट्रेन के बाहर जंप कर लिया उन्होंने। Before the train stopped entirely, इसके पहले कि वो ट्रेन रुक पाती, सभी डाकू जंप करके ट्रेन के बाहर निकल के चले गए। और इस तरीके से सोल्जर्स के आने के पहले ही डाकू भाग गए और सभी पैसेंजर्स बच गए। और इसी तरीके से हमारा ये लेसन यहीं पे ख़त्म होता है। लेकिन ये कहानी अभी तक यहीं पे ख़त्म नहीं हुई, आगे जर्नी में और भी मज़ा आया था पासपटू और मिस्टर फिलिस फॉग को। और इन्होंने पूरे अर्थ की यात्रा एक कोने से शुरू करके गोल घूम के वापस वहीं पे आ गए थे। इस स्टोरी को आप पूरा पढ़ सकते हैं Around the World बुक, जिसे लिखा है जूल्स वर्न ने। और इस जर्नी को पूरा करने के लिए 80 डेज नहीं 79 डेज में ही मिस्टर फिलिस फॉग और पासपटू ने ये जर्नी पूरी कर ली थी। और जब 79 डेज में ही जर्नी पूरा करके वो वापस लंदन में पहुंच गए थे अपने क्लब में, वो शर्त जीत चुके थे और उनके फ्रेंड को उनका जो प्राइस शर्त वाली अमाउंट थी वो भी उन्हें अपने फ्रेंड से मिल गया था। अब एक बार हम फिर से इस चैप्टर के न्यू वर्ड्स को एक बार रीड कर लेते हैं। सबसे पहले हमने पढ़ा था प्रोसेशन। प्रोसेशन मतलब जुलूस, बॉडी और ग्रुप ऑफ पीपल और एनिमल्स और something who are walking together in an order. Deep canyons पढ़ा था हमने, ट्रेन बहुत अलग अलग जगह से होके गुजर रही थी। Deep canyons means deep narrow opening usually with a stream of water, जैसे नीचे से कोई पतली सी नहर या फिर नदी बह रही होती है, उसके ऊपर खड़ी खड़ी चट्टान होती है, उसे हम कैनियन बोलते हैं। सपोर्टिंग, कीपिंग फ्रॉम फॉलिंग, मतलब कोई भी चीज गिर ना जाए उसे हम नीचे से सपोर्ट कर रहे होते हैं। कंडक्टर, कंडक्टर एक ऐसा इंसान होता है जो किसी भी बस या फिर ट्रेन का इंचार्ज होता है। इस चैप्टर के क्वेश्चन आंसर्स हम अपने पार्ट थ्री वीडियो में सॉल्व करेंगे, जिसका लिंक आपको बहुत ही जल्दी इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। So till then, thank you very much and God bless you all.
Thanks for watching and do like, share, subscribe our channel Mint Talk India for more upcoming videos.